जीएसटी काउंसिल की इस महीने हुई बैठक में दरों में बदलाव की बात नहीं बनी और रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि हो सकता है कि आने वाले चुनाव तक, लोकसभा चुनाव तक जीएसटी की दरों में कोई बदलाव हो भी ना। दरों में बदलाव से महंगाई भड़कने की आशंका है। ऐसे में चुनावी साल होने की वजह से केंद्र और अधिकतर राज्य सरकारें फिलहाल इससे परहेज कर रही हैं। सर, माना जाए कि लोकसभा चुनाव तक कोई दरें नहीं बदलेंगी अब?
अब जीएसटी काउंसिल में दरों के बदले जाने की कोई संभावना नहीं, क्योंकि राज्य सरकारें भी, एक तो जीएसटी काउंसिल का राजनीतिक संतुलन बदल चुका है, वहाँ पर विपक्ष शासित राज्यों की संख्या काफ़ी बड़ी भी हो गई है, इसलिए केंद्र सरकार को अपने प्रस्ताव पारित कराने में मुश्किल हो रही है। दूसरा है कि राज्य सरकारों के पास राजस्व में गिरावट है, उनके पास पर्याप्त राजस्व नहीं है, जबकि जो नई प्रक्रिया आनी है उसमें टैक्स दरों में कमी करने की और उन्हें पुनर्गठित करने की बात है। दबाव ये है कि टैक्स दरें बढ़ाई जाएँ, क्योंकि रेवेन्यू न्यूट्रल रेट लेकर आई जाए और जिसमें एक बेहतर टैक्स का रेवेन्यू आ सके। सरकारें ये जोखिम अभी फिलहाल टैक्स बढ़ाने का जोखिम चुनाव के कारण नहीं ले सकती। तो जीएसटी में रेट की साइड से इससे बड़े सुधारों की संभावना अब अगले साल तक नहीं दिखाई देती, लेकिन विजिलेंस की साइड से टैक्स की वसूली के साइड की तरफ से और नियमों को सख्त करने के आधार पर जीएसटी काउंसिल काफ़ी सक्रियता से काम कर रही है और हमने हाल के महीनों में जीएसटी काउंसिल की तरफ से काफ़ी बड़े सघन अभियान देखे हैं टैक्स चोरी पकड़ने के।
एक और अपडेट जो जीएसटी से जुड़ा वो ये कि कानूनी पहलुओं पर सुनवाई करने वाली अथॉरिटी GST-AAR ने चिक्की पर जीएसटी के मामले में सुनवाई में फैसला सुनाया। क्या फैसला सुनाया? वो ये सुनाया कि अगर आप केवल तिल वाली चिक्की खाते हैं तब तो आप पर 5% टैक्स लगेगा, लेकिन अगर उसमें कोको पाउडर छिड़का गया तो आपको ऐसी चिक्की खाने पर 18% टैक्स देना होगा।